जय हिंद, मैं हूं प्रेमराज चौहान और आप सबका Desh Tak News में स्वागत है। बता दूं अभी हम हैं इंडिया और नेपाल के बॉर्डर जोगबनी पे। आप देख सकते हैं हमारे बगल में बहुत सारी गाड़ियां लगी हुई हैं और मुझे आज ये दिखाने का मकसद यही है कि मैं बता दूं कि बिहार जैसे राज्य में जहां से नेपाल के लिए इतना ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन होता है। अब देखिए आगे लैंड पोर्ट है, मतलब भूमि पत्तन, एयरपोर्ट मतलब हवाई पत्तन जहाँ से हवाई जहाज़ उड़ती है, लेकिन यहाँ लैंड पोर्ट है। ये जोगबनी और नेपाल जो हमारा ये बॉर्डर है इंडिया का, जोगबनी में नेपाल वाला, आप देखिए लिखा हुआ है वहाँ आगे आप मेन गेट देख सकते हैं। वैसे तो अंदर जाके रिपोर्टिंग करना हमें मना है क्योंकि अंदर हम लोग जा नहीं सकते हैं, वैसे कोई भी नहीं, क्योंकि कुछ गोपनीयता है जो कि राष्ट्र का धरोहर है, तो अंदर हमें जाना मना है। वैसे वहाँ से सारा वाहन चेक इन होता है। आप देखिए ये जो बगल में सारी गाड़ियाँ लगी हुई हैं, आप देख सकते हैं लाइन में कई सौ व्हीकल्स लगे हुए हैं, बड़े-बड़े ट्रक लगे हुए हैं, इनमें गुड्स हैं जो कि यहाँ से सीधा नेपाल जाएंगे। जो ट्रेड है इंडिया और नेपाल का इसी रास्ते होता है। खास करके हमारे अररिया जिला में एकमात्र ये जो लैंड पोर्ट है जोगबनी वो है। आप देख सकते हैं उधर लिखा हुआ है भूमि पत्तन जोगबनी में आपका स्वागत है, welcome to landport jogbani. और आप देख सकते हैं अंदर एक हमारा बहुत बड़ा तिरंगा झंडा पूरा फहरा रहा है, लहरा रहा है। इससे पता चल रहा है कि हम अभी भारत के अंदर हैं। आप देखिए जो लैंड पोर्ट है कहीं ना कहीं इसका भूमि आप देख सकते हैं कई किलोमीटर के दरमियान में फैला हुआ है, वो नोमेंस लैंड तक। फिर आगे आगे जो है वो नेपाल का पोर्ट है। इसी रास्ते होकर के पूरा पोर्ट मैं बता दूं, जूम करके आप देख सकते होंगे कि पूरा पोर्ट का जो रास्ता है इसी होकर के सारा गाड़ी चेक होके जाता है और आगे से जो नेपाल है वहाँ भी फिर चेक होके उस रास्ते से जाता है और इस द्वार से निकलता है। नेपाल से भी जो गाड़ी आती है उधर से भी चेक इन होती हैं। यहाँ जो एसएसबी के जवान हैं हमारे वो तैनात हैं। और मैं पूरा ये दिखाऊं आपको कि किस तरह देखिए अंदर का जो दृश्य है कहीं ना कहीं बहुत ही बेहतरीन है और यहाँ पूरा चेक होता है सेफ्टी के साथ ही यहाँ से वाहन नेपाल को भेजा जाता है। लेकिन एक बात और कहना है, कहीं ना कहीं नेपाल से जो हमारा इतना अच्छा रिश्ता है, ये जो रिश्ता आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा व्यापारिक रिश्ता भी है। यहाँ से नेपाल के लिए कितना ज़्यादा सामान भेजा जाता है, नेपाल से कितना बढ़िया रिश्ता बना हुआ है हमारा मैत्रिक और जो हमारा होता है इंटरनेशनल रिलेशन। लेकिन कहीं ना कहीं नेपाल के लोगों में कुछ ऐसे की जो मानसिकता है भारत के प्रति कहीं ना कहीं भूमि विवाद को लेके, वो कहीं ना कहीं गलत है। अगर नेपाल से भारत अगर अपना ये जो रिश्ता तोड़ ले तो कहीं ना कहीं नेपाल की जो हालत है वो बहुत बुरी हो सकती है। आपको बता दें नेपाल की जीडीपी ज़्यादा से ज़्यादा छत्तीस से सैंतीस बिलियन डॉलर है, लेकिन वहीं अगर हम सिर्फ बिहार की बात करें, पूरे भारत की बात नहीं कर रहे हैं, तो हमारे बिहार का जीडीपी 96 बिलियन है, यानी कि नेपाल से दो से ढाई गुना ज़्यादा हमारे बिहार का जीडीपी है। और फिर भी नेपाल में लोगों को ये सोचना चाहिए, जो नेपाल की आवाम है, जो नेपाल का भी दो भाग है, जो राइट विंग लेफ्ट विंग, कुछ मधेसी जो बॉर्डर इलाके के हैं भारत से, उनका कहीं ना कहीं बेटी रोटी का रिश्ता है।
और जो अंदर के जो पहाड़ी क्षेत्र के लोग हैं, जो नेपाल सरकार में ज़्यादा लोग हैं, जो विरोध करते हैं कहीं ना कहीं नेपाल के, तो आप देख लें, विरोध अगर अगर आप कर रहे हैं तो आपके ही लिए जो जो पत्तन बनाया गया है ये आपके लिए ही है। इंडिया से जो सामान जाता है वो नेपाल के लोगों के लिए जाता है, जिससे उन्हें सस्ते दामों पे मिलता है। अगर यही सामान वो चाइना से ख़रीदें, अगर यही सामान वो किसी अन्य स्टेट से ख़रीदें, तो कहीं ना कहीं नेपाल में जो आज जो कीमत इतना कम है वो कहीं और ज़्यादा इजाफा होगा। तो इसीलिए नेपाल और भारत का जो रिश्ता है, कुछ लोग इसे ख़राब करना चाहते हैं। तो नेपाल के लोगों को ये सोचना चाहिए कि जो भारत का जो उनका जो मैत्रिक रिश्ता है, इन्हें ना ख़राब करें। और लोग जो कटाक्ष करते हैं, एक दूसरे देश को गालियाँ देते हैं, ये ना करें। ऐसे बहुत सारे पत्रकार नेपाल के भी जो क्लेम करते हैं, लेकिन आपको बता दूं कि भारत अगर आपको सामान देना बंद कर दे तो कहीं ना कहीं नेपाल के लोगों के लिए और पूरे देश के देश के आर्थिक स्थिति के लिए ये हानि वाली बात होगी। पूरा हम दिखा सकते हैं लेकिन अंदर नहीं ले जा सकते हैं। और मेरा मकसद वीडियो बनाने का ही था कि मैं दिखा दूं कि बिहार के अररिया ज़िला से jogbani से जो हमारा ट्रेड है वो नेपाल का कितना ज़्यादा है। हर दिन यहाँ पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार गाड़ियाँ लगी रहती हैं। वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।